नमस्कार मैं हूँ प्रग्या धराधरती इस खबरों में आपका स्वागत है चली जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुक खबरों को रेल मंत्राले ने कहा है कि 23 सितंबर 2017 को जारे निर्देशों के अनुसार टिकेट कैंसल करने पर बुकिंग के समय चार्ज की के रासी को GST के साथ वापस किये जाने का प्रावधान है रेलवे ने कहा है कि टिकेट कैंसलेशन के बाद रेफरंट के नियमों में कोई बदलाव नहीं किया गया है यह नियम के वर AC क्लास या प्रतम स्ट्रेनी के टिकट पर लागू होती है बिहार में CBI की नो एंट्री को लेकर आरजेटी उपाध्यक्ष सिवानन्तिवारी के बयान से सीएम नितीश कुमार ने किनारा कर लिया है नितीश कुमार ने कहा पता नहीं उन्होंने क्या बोला है मुझे जानकारी नहीं है दिली से मुंबई जा रही स्पाइस जेट की एक फ्रैट सोमवार सुभा मुंबई एयरपोर्ट पर क्रैस लैंडिंग में बाल बाल बच गई बता दी कि विमान सुभा नौ बजे मुंबई के मुख्य रनवे 27 पर उतरा यहां उतरने के बाद पता चला कि विमान का टायर फट गया है इसके बाद मुख्य रनवे को घटना के निगरानी के लिए बंद कर दिया गया है इस दोरान यहां उतरने वाले दो अन्य विमानों के उरान भी अस्तगत कर दी गई बिहार में सरकार बदलने के बार तेस्वी सरकार ने निश्चे किया है कि अब पसुपालकों को सरकार के सर पर एक बड़ी राहत देगी अब पसुपालकों को उनके पशुओं के प्राकृतिक मौत पर मुआवजा मिलेगा गाय और भैंस की मौत हो जाने पर हर पसु के हिसाब से 30,000 दिये जाएंगे हाला कि एक परिवार को अरिक तम 3 पसुपा ही मौआवजा मिलेगा इसी तरह घोडा बैल की मौत अप्राकृतिक तरीके से हो जाने पर 25,000 बच्राग गधा की मौत पर 16,000 और भेरवक्री की मौत पर 3,000 दिये जाएंगे गुलाम नभी आजादे पार्टी के साथ अपने पूरे सलाकार तंत्र को धस्त करने और पार्टी को बिना किसी वापसी के बिंदू पर ले जाने के लिए राहुल Гांधी पर हमला करते वे कहा मैं किसे दोस्ट दू मुझे राहुल गांधी को दोस्ट देना पड़ा क्योंकि उन्होंने कोई प्रयास नहीं किया 라हुल गान्धी का संगठन के पूरन निर्मान पर ध्यान नहीं है वो फोटो सेशन धरने और सारजनिक रैलियों के लिए अच्छे हैं ये एकलाप है बिहार में बालू की कीमते पहले से और जादा बढ़ने लगी है सरकार ने अब बालू घाटों की बंदोवस्ती को लेकर आज एक महत्वपुन प्रस्ताव पर मुहर लगाई है कैबिनेट की बैठक में प्रस्ताव लाया गया था जिसके बाद अब कई बालू घाटों की बंदोवस्ती दर में दोगनी कर दी गई है पहले यहां रूपे 75 प्रति घन मीटर की हिसाब से बंदोवस्ती होती थी लेकिन अब इसे बढ़ाकर 1500 रूपे प्रति घन मीटर कर दिया गया है दिल्ली महिलाओं के लिए सबसे अस्तुरुक्षित स्था ने बता दे कि राश्टी अपराथ रिकॉर्ड ब्यूरो के आकड़ों से पता चलता है कि दिल्ली में पिछले साल महिलाओं के खिलाफ अपराथ के 13,892 मामले दर्ज किये गया जिसमें 2020 के तुलना में 40% से अधिक कि महत्वपुन वृदी हुई 2020 में महिलाओं के खिलाफ अपराथ का आकड़ा 9,782 था 2020 में बढ़कर 13,892 मामले हो गया प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी ने सोमवार को परोसी देश पाकस्तान में बार की हालत पर दुख जताया उन्होंने बार पिड़तों के प्रती संवेदना जताते वे ट्वीट में लिखा है कि पाकस्तान में बार से हुई तबाही को देखकर दुखी हूँ हम पिरुतो, गायोलो और इस प्राकृतिक आपदा से प्रावावित सभी लोगों के पडिवार के प्रती अपनी हार्दिक सम्वेदना व्यक्त करते हैं साथ ही सामाने अस्थितिक इस्तिक रही बहाल होने की उम्मीद करते हैं भारतिया रिजर्व बैंक ग्राहक सुरक्षा के उपायों को मजबूत करने के तहट एक केंद्रिये बैंक फ्रोड रजिस्ट्रिय स्तापत करने पर विचार कर रहा है उन्होंने कहा है कि इस डेटा बैंक से जाल सास दोवारा धोखा धरी नहीं कर सकेंगे क्योंकि इन वेबसाइट या फोन नमरों को ब्लॉक कर दिया जाएगा भुकतान प्रिनाली के प्रतिभागियों को इस डाटा बेस तक सीधी पहुंच दी जाएगी कॉंग्रिस ने अभिवार 28 अगस्त को एलान किया कि 17 अक्टूबर 2022 को पार्टी के अध्यक्षपत का चुनाव होगा इस पर कॉंग्रिस नेता ससी थरूर का कहना है कि पार्टी अध्यक्ष का चुनाव पारदर्सी होना चाहिए इससे आने वाले दिताओं को पार्टी का नेत्रत करने के लिए एक विश्वशनी जनादेश देने में मदद मिलेगी एक नए अध्याश का चुनाव करना कॉंग्रिस को पुनरजिवित करने की दिसा में एक सुरवात है जो लोग 20-47 कॉंग्रिस के साथ थे उन्होंने पार्टी छोड़ दी क्योंकि वे अब ना तो रास्ट्री है और ना ही छेत्री है अब तो बस ये वंसवाद और भाई बहन की पार्टी है सबसे पुरानी राजनितिक पार्टी कॉंग्रिस क्यों छोटी होती जारी है या कमजो राज्य समनवयोग की एहम बैठक हुई जिसमें यात्रा को लेकर आकरी रूप रेखात तै की गई है यात्रा साथ सेतंबर को साम पांच वजे कन्या कुमारी में एक पब्लिक रैली होगी जिसमें राहुल गांधी रहेंगे तमिल केरेला आधी के लोग सामिल होंगे इन प समयधान 6 सेतंबर को पीर सुनवाई करेगी इसके लावा समयधान 6 सेतंबर को जन्हेत अभियान दोरा दायर 103 में संसोधन अधिनियम 2019 की समयधानिक वैत्ता को चुनोती देने वाले मामलों पर भी सुनवाई करेगी इसके तहत राज्य को उस सिक्च और साजनिक रोजगार के मामले होंगे चुनाव पार्टी के लिए अच्छा रहेगा बता दे कि उन्होंने एक लेख लिखा है जिसमें उन्होंने स्वतन्त एवं निस्पक चुनाव कराने का आवाहन किया है जारकन के दुंका की रहने वाली अंकिता से की हत्या मामले को लेकर कॉंग्रिस महासचीफ प्रियंका गांधी ने आरोपी सारू को सक्स सजा देने की मांग की है उन्होंने कहा कि जारकर में एक लड़की की निर्मम हत्या के मामले में अपराधियों को त्वरित और सख सजा मिलनी चाहिए यहापराध की रोक थाम और नयाय के लिए जरूरी है महिलाओं के खिलाफ अपराध की घटनाओं में सख्त और जल्द कानोनी प्रक्रियाग पूरी की जाए पंजाबी सिंगर सिद्धू मुसेवाला हत्याकान को लेकर विदेसो में भी आक्सन सुरू हो गया है गैंग स्टार लॉरंस विस्नोई के भांजे सचीन विस्नोई को हिरासत में लिया गया है जानकारी के मुताबिक सचीन विस्नोई के पास भी फरजी 1650 पन्नों के चलान में 24 आरोपियों के नाम सामिल है। इन में से 20 को गिरफ्तार किया जा चुका है। पर गंबीर चिंता प्रकट करते वे नराजगी जताई है। हमेसा विवादों में रहने वाले एक्टर कम प्रोड्यूसर कमाल रसित खान को मुंबई पुलिस ने एरपोर्ट पड़े गिरफ्तार कर लिया है। उन्होंने बोरी वाली कोर्ट में पेस किया जाएगा। कहा था कल CBI हमारे बैंक लॉकर पर चापा मारने आ रही है। 19 अगस्त को मेरे घर पर 14 घंटे की चापे मारी में कुछ भी नहीं मिला। लॉकर में भी कुछ नहीं मिलेगा CBI का स्वागत है मैं और मेरा पुरा परिवार जाच में पूरा सहयोग करेंगे। भारत में कोरोना मामलों में गिरावर दर्ज हुई है। पिछले 24 घंटे में इसे 5,449 नए कुरोना मामले सामने आया है। जबकि Active K School 65,732 है, बीते 24 घंटे में 22,031 लोग इस कुरोना से रिकवर भी हुए है। अब देश में सक्रिय मामलों की दर 0.15 प्रतीसत है, जबकि रिकवरी रेट 95.7 प्रतीसत पर पहुँच गया है। 24 घंटों में 15 लोगों की मौत भी हुई है। पाकस्तान के खिलाब भायत के मैच में हार्दिक पांडिया के आल डाउन प्रदर्शन का सबसे बड़ा योगदान रहो और वो प्लेयर आफ दम मैच बरे। अपने इस प्रदर्शन से उन्होंने टीम इडिया के पुर्व आल राउंडर युवरास सिंग का रिकॉर्ड तोर दिया। संगीत बजा रहा था, इस तरह का बचाओ मजबूत नहीं है, हमें यकीन है कि अथोर्टी की ओर से इसका समधान किया जाएगा, जिसने कारण बताओ नोटिस जारी किया है। सेंसेक्स अफ 915 अंको के जबरदस्त उचाल के साथ 98,887 के स्थर पर है, वही निफ्टी 270 अंको की बहत के साथ 17,583 के स्थर पर है, निफ्टी 50 के 49 सेंसेक्स के 29 स्टॉक हरे निसान पर है, भाड़ी गिरावट के साथ सुमवार को बंसेर बजार के सुरवात आज मजबूत सेंसेक्स अंको की बहत के साथ 98,269 के स्थर पर खुला वही नेशनल स्टॉक, एक्स्चेंज निफ्टी की सुरवात भी हरे निशान के साथ हुई कॉंग्रेस पार्टी की जमू कस्मी रिकाई में बड़ी तूट पर गई है, गुलाब नभी आजाद के समर्थर में राजे कॉंग्रेस के साथ बड़ी रिताओं ने पार्टी से इस्तिफा दे दिया है, इस्तिफा देने वालों में कॉंग्रेस के वरिस नेताओ और राजे प्रमुक उद्योग पति गौतम अडानियत दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी है ब्लूमबर्ग विलेनियर इंडेक्स के मुताबिक दुनिया के टॉप 10 अमीरों की लिस्ट में गौतम अडानी कलौते व्यक्ति है जिनके संपति बढ़ी है बागी के सबी धुन केब्रों की संपतियों में गिरावट ही आई है ताजे आकडों के मुताबिक इस तरह गौतम अडानी 137 बिलियन डॉलर की संपति के साथ लिस्ट में तीसरे नमबर पढ़ है एंसेपी चीफ सरतपवार ने पीयम मोधी पर करारा तंच कसा है उन्होंने कहा कि मेरी उमली पगर कर राजनितिक सीखने वाले व्यक्ति के बारे में पता नहीं था कि ये देश के लिए इतना घातक हो जाएगा सरतपवार ने अपनी उम्र का हवाला देते वे कहा कि देश में सत्ता की कोई जिम्मेदारी आगे वे स्विकार नहीं करेंगे और नाहीं इनकी कोई इक्छा है हाला कि वे किंद्र सरकार के दमन के खिलाब देश भढ़के सभी विपक्छी दलों को एक जूट करने का काम जरूर करेंगे दिल्ली सरकार की चर्चित नई सराबनीती को लेकर देश के अग्रणी समाजिक कारे करता अन्ना हजारे ने मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल को पत्र लिखकर नसीहत दी है उन्होंने कहा आपने स्वराज नाम की किताब में कितनी आदर्श बात लिकी थी आपसे बड़ी उम्मीद थी लेकि लगता है राजनीती में जाने और मुख्यमंतरी बनने के बाद आप आदर्श विचारधारा को भूल गये हैं जिस प्रकासराब का नशा होता है उसी प्र कार वह सिर्फिरे लोगों दिवरा चलाई गई मुहीम है जिनके पास करने को कुछ भी नहीं है उन्होंने कहा कि जो लोग मालदीव में यह मुहीम चला रहे हैं उनके पास कोई राजनीतिक समाच आर्हीं विकास हमारे दोरे पूझे का सवाल का जवाब दिया है, उनके नाम है डिसी के इस्तिवारी असोग कुमार प्रजापती, मुहम्मद अतौला, रवी संकर, मुहम्मद इमरान, राज कुमार कुश्वाह, नुनु कुमार, इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर, आज का सवाल 23 सरकार के दोड़ा पसु के प्राक्रितिक मौत पर मुवजा देने के निर्ने से पसु पालको को कितना फायदा होगा अब अपने जवाब हमें हमारी कमें सेक्षन बॉक्स में लिख कर दे सकते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद